स्ट्वेमा सॉलेशन चप्र 29 एलेक्ट्रिक फिल्ड पोटेंशल क्वेशन नूमबर 38 त्री इडेंटिकल चार्ज इच हेविंगा चार्ज इक्वल टो वन इंटो टेंट के पर माने सेट कूलम और प्लेस अ कॉनर ऑफ एक्विलेटल ट्राइंगल ऑफ साइट 20 सेंटिमेटर तो अपने पास यह एक्विलेटल ट्राइंगल है ABC यहाँ पे चार्ज पर तिनों पोट्ट के ऑपर tud यह सेंट करना है अडी में direction होता है लेकिन potential में direction नहीं होता है और potential तीनों charge के वाज़ेसे तीनों charge के वाज़ेसे पोटेंशल positive है क्या है positive ओके तो सबसे पहले मैं electric field find करता हूँ electric field find करने के लिए जैसे मालों यह मेरा point O है तो यहां पे AO पता होना चाहिए AO distance कितना है यहां B O distance कितना है वो पता होना चाहिए और E O distance C O distance पता होना चाहिए right okay तो यह distance निकालना पड़ेगा यहां से अपने काम करते हैं यह इसको अगे बढ़ाते हैं तो यह center से मिलता है right तो यह कितना distance है यह अपना L by 2 है right और यह अपना L है तो यह आ जाएगा H तो H निकाल देता है H is equal to क्या होगा root L square minus L by 2 का whole square right इसको soul करेंगे तो अपने पास यह आ जाएगा root 3 by 2 L right इसमें L कितना है अपना पास L है अपना 20 centimeter यानि 0.2 meter यहां पर आ जाएगा root 3 by 2 into point 2 right यह आ जाएगा point 1 into root 3 okay यह आगे अपना H और H आ गया तो O B कितना होगा O B होता है H का 2 by 3 2 by 3 होता है O B क्या है O B distance H का 2 by 3 कितना आ जाएगा 2 by 3 of point 1 into root 3 यहांस अपने पास O B distance आ जाएगा O B distance कितना आएगा point 1 1 5 वह भी कितना जाएगा point 1 1 5 meter ओके तो सेम जितना O B है उतना ही क्या है O A है और उतना ही क्या है O C है ओके तो अपने पास distance मिल गए अब यहां पर फिल्ड दिकालना है तो फिल्ड डियो टू ए एक चार्ज की वज़े से फिल्ड कितना होगा A की वज़े से फिल्ड होगा K Q by R square R कितना है A O square तो यहां पर अपने पास फिल्ड आ जाएगा और सेम यही किसके एक वल होगा सेम मैगनिट्यूड B वाले फिल्ड का होगा और सेम मैगनिट्यूड C वाले फिल्ड का होगा पर डियरेक्शन डियरेंट होगा जैसे A की वज़े से फिल्ड है उसका डियरेक्शन यह होगा और C पे जो चार्ज है उसका डियरेक्शन यह हो और बी पे जो फिल्ड चार्ज उसका डारेक्शन यह होगा और तीनों में जो एंगल देखो एंगल कितना है 120 120 तो तीनों तीनों वेक्टर सेम है और एंगल बीच में क्या है similar है तो यह सिमेट्री के वज़ा से क्या होगा तो resultant क्या हो जाएगा क्योंकि net अपन एलेक्ट्रिक देखन तो क्या हो जाएगा 0 यह भी यह यह और यह भी यह और यह भी है और तीनों के बीच में एंगल कितना है 120 120 120 तो सिमेट्री से क्या होगा net क्या हो जाएगा इसका 0 हो जाएगा, net आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, आप एकाम करो, vector sum करो, net 0 हो जाएगा, यानि net electric field at O कितना होगा, 0 होगा, okay, next potential देखते हैं, तो potential at O due to A, potential at O due to A कितना होगा, kQ by R, और same potential किसके, same potential होगा, B का, और same potential होगा, C का, तो total potential कितना हो जाएगा, O पर 3 times of ये V, जो भी R है, 3 times of V, और V कितना है, kQ by R, kQ by R, value put कर देते हैं, k कितना है, 9 into 10 की power 9, q कितना है, 1 into 10 की power minus 8, और R, ये 3 times है, R कितना है, R अपने pass है, 0.115 into 3 times, okay, इसको solve करेंगे तो अपने pass होगा, 2347.826 V, यानि कि, 2.3 into 10 की power 3 V, ये होगा, potential at O, और potential positive होगा, क्योंकि, तीनों charge क्या है, positive है, electric field, 0 होगा, क्योंकि, vector sum इनका, 0 होगा, बाकि, individual का electric field, kQ by R square होगा, clear है, क्योंकि, आलो, एज heures, दोते हैं, इसकी है, बाकि, आलो, ये रुद है, बश्पू करी मिंग्नी ने चाह ने है, बाकि कितना है,acak क।OW, क्योंकि आलो, ने स prends का य would, ये है, आलो,